हे गाइज, कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। मैं हूं आपका भाई संजीत और आप देख रहे हो हमारा YouTube channel Jbk Technical. आज हम बात करने वाले हैं आईपीपी बैंक में DBT को हम लोग किस तरह से लिंक कर सकते हैं। अगर आपका भी आईपीपी बैंक में अगर अकाउंट है और उसमें अगर आप अपने DBT को लिंक करना चाहते हैं, लिंक करवाना चाहते हैं, तो आज इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। अगर अच्छा लगे, अगर आपका DBT चेंज करवाना है, आपको चेंज करवाना है और आप खुद से अगर चेंज करना चाहते हैं तो हमारे इस वीडियो को पूरा वॉच कर लीजिएगा। अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ Like Share ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा और एक प्यारा सा सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर देना। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं आईपीपी बैंक में अगर आप DBT अपना लिंक करवाते हैं और आपका DBT कोई माध्यम से, कोई रीजन के कारण अगर आपका DBT रिजेक्ट कर दिया जाता है तो आप लोग किस तरह से अपने मोबाइल से ही अपने DBT को लिंक कर सकते हैं, खुद से लिंक कर सकते हैं। आज मैं इसी टॉपिक के ऊपर बात करने वाला हूं और लाइव प्रोसेस आपको बताऊंगा कि हम लोग DBT को किस तरह से अपने मोबाइल से india post payment bank में लिंक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आईपीपी बैंक में अगर आपको DBT को लिंक करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आईपीपी मोबाइल एप्लीकेशन एक है प्ले स्टोर में, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे आपको ओपन कर लेना है, अपना अकाउंट नंबर, कस्टमर आईडी डाल के अकाउंट कर लेना है। आपको एक एमपिन सेट कर लेना है, मोबाइल नंबर डाल के उसको आपको लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पे हम अपना आईपीपी बैंक को यहाँ पे लॉगिन करके रखे हैं, ऐप को लॉगिन करके रखे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मुझे क्या करना है, सबसे पहले अपना एमपिन को यहाँ पे एंटर कर देना है, ठीक है। यहीं से आपका DBT बैंक जो है वो आपका लिंक होगा। जैसे कि आपका जो आईपीपी बैंक में अगर आपको DBT करवाना है, ठीक है, तो आप इसी ऐप के माध्यम से आपका DBT यहीं से खुद से आपका DBT यहाँ से कंफर्म होगा, ठीक है। यहीं से आप प्रोसेस करके आप अपने DBT को लिंक करवा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आईपीपी बैंक को ओपन कर लेना है अपना एमपिन डाल के, ठीक है। आईपीपी बैंक को ओपन करने के बाद यहाँ पे नीचे में आप लोग देख सकते हैं सर्विस का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। सर्विस का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे ऑल अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है, इसके बगल में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सर्विस के ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आधार सीडिंग का, ठीक है। आधार सीडिंग का ऑप्शन आ रहा है। सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, आधार सीडिंग मतलब क्या होता है, जो आपका आ, जैसे कि आपका जो पीएम किसान का पेमेंट आता है, ठीक है, पीएम किसान का पेमेंट हो या फिर कोई भी पेमेंट हो, आपका नरेगा का पेमेंट हो या फिर कोई भी पेमेंट, सरकारी पेमेंट हो, वो आपका आधार सीडिंग के माध्यम से ही आता है। अगर आपके आधार नंबर पे वो लोग ट्रांसफ़र कर देते हैं, जो आधार से आपका लिंक होता है, DBT आपका रहता है, उसी बैंक अकाउंट में आपका पेमेंट वो ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आधार सीडिंग के ऊपर आपको टच कर देना है।
आधार seeding के ऊपर टच करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सेंडिंग रिक्वेस्ट, ठीक है, sending status request, sending date सत्ताईस दो दो हज़ार चौबीस। तो यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ आज सत्ताईस सत्ताईस फरवरी है, सत्ताईस दो दो हज़ार चौबीस को हम अभी सुबह ये रिक्वेस्ट किए थे, India post payment bank में हम रिक्वेस्ट किए थे DBT कटवाने के लिए, ठीक है। तो आप लोग किस तरह से कटवा सकते हैं, यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, सबसे पहले आधार seeding के ऑप्शन ऊपर आपको टच कर देना है। टच करने के बाद यहाँ पे तीर का ऑप्शन आ रहा है, इसके ऊपर आपको टच कर देना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिख के बता रहा है Aadhaar seeding already in process, ठीक है। तो यहाँ से मुझे क्या कर लेना है, बैक कर लेना है। बैक करने के बाद आपको क्या कर लेना है, सबसे पहले गैलरी को ओपन कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आधार seeding का ऑप्शन आ रहा है। आधार seeding के ऊपर आपको टच करने के बाद आपका इस तरह से प्रोसेस आएगा, seeding स्टेटस रिक्वेस्ट, ठीक है, इस तरह से प्रोसेस आएगा। इसके ऊपर आपको टच कर देना है, ठीक है। तीर के ऊपर आपको टच कर देना है। तीर के ऊपर टच करने के बाद तीर के ऊपर टच करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक आपका मोबाइल फ़ोन में एक ओटीपी आएगा, ठीक है। जो आपका आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है वो नंबर पे आपका एक ओटीपी आएगा सिक्स डिजिट का। तो उस ओटीपी को आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एक ऊपर में आपका बता रहा है DBT एग्री टू, यहाँ पे बता रहा है receive DBT in PNB account, ठीक है। और एक आपका नीचे में बता रहा है change DBT NPC to IPP bank, ठीक है। इस तरह से आपका बता रहा है। तो आपको क्या कर लेना है, दूसरे नंबर पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दूसरे नंबर पे क्लिक करना है, नीचे में आपका वेरीफाई का ऑप्शन आएगा, ठीक है। क्या आएगा, वेरीफाई का ऑप्शन आएगा। तो वेरीफाई के ऊपर जैसे ही आप टच करते हैं उसके नीचे आपका जो DBT कौन सा बैंक में लिंक है वो यहाँ पे आपका फुल प्रोसेस बताएगा कि मेरा जो DBT है या आपका जो DBT है वो इस बैंक में अभी आपका लिंक है। तो यहाँ पे आपको वेरीफाई के ऊपर टच करने के बाद यहाँ पे आपका इस तरह से टिक लग जाएगा, ठीक है। और आपका यहाँ पे बैंक बताने, बताना, बताएगा कि आपका बैंक ऑफ इंडिया में ये आपका DBT है, ठीक है, बता देगा आपका बैंक ऑफ इंडिया में DBT है। तो आपको क्या कर लेना है, वेरीफाई के ऊपर आपको टच कर देना है। तो वेरीफाई के ऊपर सबसे पहले मुझे टच कर देना है। टच करने के बाद टच करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरह से आपका request for Aadhaar seeding successful for account, ठीक है, बैंक सेल, इस तरह से आपका प्रोसेस आएगा। और नीचे में यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपका डेट दिखाई देगा 27 फरवरी 2024। उसके नीचे में आपको रेफरेंस नंबर दिखाई पड़ेगा, तो आपको इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद यहाँ से आपको बैक कर देना है, ठीक है। बैक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं सबसे नीचे में your Aadhaar number इस तरह से बता रहा है नीचे में, ठीक है, has been successful send with the IPP bank, आपका अकाउंट नंबर यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके ऊपर में आप लोग पढ़ सकते हैं your request for sending to your account has been, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टू से थ्री दिन के अंदर आपका जो ये है आईपीपी बैंक में, मतलब चौबीस से अड़तालीस या फिर बहत्तर घंटे के अंदर आपका जो DBT है वो कट के आपका India post payment bank में आ जाता है। अगर हमारे इस वीडियो से आप लोगों को कुछ नॉलेज मिला हो तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ Like Share ज़रूर से ज़रूर कर दें। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करना।